Hey guys, how are you all? I hope you all are fine. और दोस्तों स्वागत करता हूं आपका इस न्यू लेसन में। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं types of Economic Systems के बारे में। पूरी दुनिया में, इंडिया में कितने टाइप के इकोनॉमिक सिस्टम है, कौन-कौन से देश ने कौन से इकोनॉमिक सिस्टम अपना रखा है, स्पेसिफिकली बात करें तो इंडिया का इकोनॉमिक सिस्टम का नाम क्या है, ये बातें हम लोग देखेंगे। तो इकोनॉमी का काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप UPSC, SSC, Banking या किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इकोनॉमी पूछी जाती है, तो आप ज़रूर ये इसको देख सकते हैं, आपको ज़रूर इससे हेल्प मिलेगी। दोस्तों अगर आपको मेरे द्वारा बनाया गया लेसन अच्छा लगता है तो आपको वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है दोस्तों, और बता देना आपको अगर कोई डाउट है, किसी तरह कोई कन्फ्यूजन, आप ज़रूर मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं। Apart from this you can also follow me on Instagram, I have given the link in the description below, वहाँ से आप फॉलो कर लेना। और मैंने और भी कोर्सेज बनाए हुए हैं अपने यूट्यूब चैनल पर, जैसे अगर आपको इंग्लिश सीखनी है तो स्पोकन इंग्लिश का फुल फ्लेज्ड पूरा फ्री कोर्स है, तो आप ज़रूर एक बार देख लेना, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सब बातें मैं आपको बताऊंगा, पहले बेसिक से हम लोग कुछ बातें समझते हैं। पहली बात, किसी भी देश का इकोनॉमिक सिस्टम को समझने के लिए कि किसी देश में कौन सा इकोनॉमिक सिस्टम फॉलो होता है, हमें तीन क्वेश्चन के जवाब हमारे पास होने चाहिए। आपको ये बात पता होगी कि जब भी किसी देश की बात होती है तो वहाँ पर दो चीज़ें होती हैं उस देश में, गुड्स एंड सर्विस। गुड्स यानी कि सामान और सर्विस यानी कि जो सेवाएं देते हैं उनकी। किसी देश में कितनी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रही हैं नई, ये उस देश में वो देश कितनी ग्रो कर रहा है उस पर डिपेंड करता है। तो ये गुड्स एंड सर्विसेज हैं, इसके बेस पर आपको तीन क्वेश्चन के जवाब आपको पहले देने पड़ेंगे। अगर आप ये तीन क्वेश्चन के जवाब आप समझ जाएंगे तब आपको समझ में आएगा बेसिकली इकोनॉमिक सिस्टम कैसे काम करता है। तो पहला हमारा क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन ये है, what goods and the services should be produce in the country. Her country को अपनी नीड के अनुसार ये पता होना चाहिए या पता होगा कि हमें कौन सी गुड्स और कौन सी सर्विस को प्रोड्यूस करना है अपनी कंट्री में। तो पहला जवाब तो सरकार को या कोई इंडिविजुअल है उसको ये पता होना चाहिए कि हमें आखिर कौन से गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस करनी है। मैंने सरकार के साथ इंडिविजुअल का नाम क्यों लिया, अभी आपको आगे समझ में आएगा। पहले दूसरा क्वेश्चन आता है, ये जो गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस करनी है आखिर ये कैसे प्रोड्यूस करनी है? How should the goods and services be produced? क्या इसके लिए सिर्फ ह्यूमन लेबर की ज़रूरत पड़ेगी या फिर हमें Capital की ज़रूरत भी पड़ेगी? देखिए दो तरह की लेबर्स होती हैं, एक तो होती है ह्यूमन लेबर, जैसे मान लीजिए टीचिंग की बात करें, टीचिंग की अगर हम बात करें तो ये एक ह्यूमन लेबर की नीड है।
अपार्ट फ्रॉम दिस अगर मैं बात करूँ फर्नीचर बनाना है तो ये Capital की नीड है। तो ये सब चीज़ें डिसाइड करनी पड़ेगी कि आखिर जो गुड्स एंड सर्विस हम लोग प्रोड्यूस करना चाहते हैं उसमें बेसिकली हमें किस टाइप की लेबर चाहिए, क्या वो ह्यूमन लेबर इंटेंसिव है, क्या वो Capital यानी कि मशीन वगैरह के लिए ज़्यादा यूज़ होने वाली है, ये उस पर डिपेंड करता है। तो दो क्वेश्चन क्या हुए, पहला कौन कौन से गुड्स एंड सर्विस हमें प्रोड्यूस करने हैं, और दूसरा कि आखिर जो हमें गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस करने हैं वो कैसे करने हैं, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन हमारे पास आता है, how should the goods and service should be distributed. पहले हमने डिसाइड किया कि हाँ चलिए हम लोग बनाएंगे, जैसे एक एग्जांपल लो, हम लोग बनाएंगे चाय, टी बनाएंगे, टी का प्रोडक्शन करेंगे। पहला हमने ये डिसाइड किया, उसके बाद हमने ये डिसाइड किया आखिर इस टी का प्रोडक्शन होगा कैसे। चलिए हमने ये भी डिसाइड कर लिया कि टी का प्रोडक्शन हम लोग ह्यूमन लेबर के थ्रू करेंगे। अब प्रोडक्शन भी हो गया, उसके बाद हम लोग ये डिसाइड करेंगे कि आखिर जो प्रोड्यूस हुआ है माल उसको डिस्ट्रीब्यूट कैसे किया जाए लोगों के बीच में। तो ये तीन जो क्वेश्चन है इनका आंसर जब हम लेते हैं तब हमें पता चलता है कि इकोनॉमिक सिस्टम हमें किस टाइप का चाहिए। समझ में आया यहाँ तक? तो ये तीन आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ लेने हैं। अब इन तीनों क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है? इन तीनों क्वेश्चन का आंसर दोस्तों डिपेंड करता है country to country. So answer to this question is to depend over the market forces. Market में किस चीज़ की डिमांड है वही चीज़ प्रोड्यूस की जाएगी। मार्केट में सप्लाई और डिमांड का जो खेल होता है उस पर डिपेंड करता है। अगर मान लो मार्केट में किसी चीज़ की डिमांड है, पार्ले के बिस्किट की डिमांड है मार्केट में, तो ऑब्वियसली उस चीज़ का प्रोडक्शन होगा और उसकी सप्लाई मार्केट में की जाएगी। समझे आप? तो यहाँ पर आपको जो कंसेप्ट समझने की बात है, जो मैं भी आगे आपको बताऊंगा, उसमें आपको ध्यान देना है, ये मार्केट फोर्स बहुत मैटर करता है, ठीक है। और दूसरी चीज़ डिमांड एंड सप्लाई। आपको पता होगा किसी चीज़ की डिमांड अगर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है मार्केट में तो उसकी रेट बढ़ने लगती है। जैसे मान लीजिए लोगों के पास पैसा आ गया, कि इसको योजना चलाएगी इसमें सरकार ने लोगों को पैसा दे दिया, तो लोग क्या करेंगे, सबके पास पैसा आ गया तो वो डिमांड बढ़ा देंगे। जब पर्टिकुलर चीज़ की डिमांड बढ़ जाएगी और उसकी सप्लाई नहीं बढ़ेगी तो बेसिकली क्या होगा, वो चीज़ जो है वो महंगी होने लगेगी। इसीलिए डिमांड और सप्लाई के बीच में बैलेंस होना चाहिए। ना तो डिमांड बहुत ज़्यादा हो, अगर डिमांड बढ़ रही है तो उसी रेशो में सप्लाई हो। अगर सप्लाई की चीज़ की बहुत बढ़ जाएगी, डिमांड नहीं है, तो वो चीज़ें सस्ती होना स्टार्ट हो जाएंगी। तो ये बैलेंस बनाना पड़ता है। इस बैलेंस को बनाने के लिए ही जो कंट्रीज़ होती हैं वो क्या करती है, डिफरेंट डिफरेंट इकोनॉमिक सिस्टम को अपनाती हैं। सबसे पहला जो इकोनॉमिक सिस्टम आता है उसे हम बोलते हैं Capital इकोनॉमी। Capital इकोनॉमी क्या होती है? In the in in this particular capital economy और the market economy, this is also called the capitalism.
इसमें क्या होता है, सिर्फ वही गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस की जाती हैं जो डिमांड में होते हैं। याद रखना, Capital इकोनॉमी में क्या होता है, वही गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस की जाएंगी जो डिमांड में होंगी। ये पहली बात हुई इसकी। दूसरी बात, जैसे एग्जाम्पल को समझ, इसको एग्जाम्पल समझिए। अगर मान लीजिए कि मार्केट में बाइक की डिमांड है तो बाइक बनाई जाएंगी। अगर मार्केट में साइकिल की डिमांड है, if bicycles are in demand then bicycles will be produced. समझ रहे हैं आप? तो ये है Capital इकोनॉमी का फंडा। सब कुछ डिपेंड करता है डिमांड पर, लोग क्या चाहते हैं वही चीज़ बनाई जाएगी। So in the capitalist society the goods produced are distributed among the people not on the basis of what they need. यहाँ पर इस बेस पर नहीं वो करते हैं डिस्ट्रीब्यूट के लोगों को आखिर नीड क्या है, ये डिपेंड करता है कि लोगों की परचेसिंग पावर क्या है, क्या लोगों में हिम्मत है खरीदने की, उस पर डिपेंड करता है। याद रखना, Capital इकोनॉमी के अंदर डिमांड सप्लाई का खेल होता है। इसमें लोगों को नीड क्या है वो मैटर नहीं करती है, लोग परचेस कर सकते हैं या नहीं, उन्हीं परचेसिंग पावर कैसी है इस पर डिपेंड करता है। Their ability to buy the goods and services, उसके अकॉर्डिंग जो इकोनॉमी है उसमें प्रोडक्शन होता है। समझ में आया Capital इकोनॉमी क्या होती है? ये है बेसिक इकोनॉमी। इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल आप ले सकते हैं यूएसए। जो अमेरिका है वो एक कैपिटलिस्ट कंट्री है और यूएसए, यूएस के जो अलाय है वो भी कैपिटलिस्ट कंट्री है। वहाँ पर डिपेंड करता है बेसिकली, वहाँ पर मेनली देखा जाए तो प्राइवेट सेक्टर बहुत ज़्यादा बूम करता है और वो लोगों के डिमांड के हिसाब से, लोगों की परचेसिंग पावर के हिसाब से वहाँ पर प्रोडक्शन वहाँ पर होता है। तो ये पहले टाइप की इकोनॉमी हुई आपकी। दूसरी इकोनॉमी आती है the typical socialist economy. Socialist economy में क्या होता है? In the socialist economy the government decides what goods are to be produced in accordance with the need of the society. वहां पर क्या हो रहा था, वहां पर मार्केट डिसाइड करती है Capital में, और एक जो सोशलिस्ट सोसाइटी है, सोशलिस्ट सोसाइटी में क्या होता है, यहाँ पर डिसाइड किया जाता है सरकार के द्वारा। यहाँ पर गवर्नमेंट का बहुत बड़ा रोल होता है। हेयर गवर्नमेंट डिसाइड्स एवरीथिंग कि कौन सी हमें गुड्स प्रोड्यूस करने हैं, कौन से गुड की लोगों को नीड है। यहाँ पर फोकस होता है नीड पर, ना कि परचेसिंग पावर पर। ठीक है, तो याद रखना Capital वाले में वहाँ पर परचेसिंग पावर पर ज़्यादा फोकस था। तो ये होता है सोशलिस्ट सोसाइटी। इसका बेस्ट एग्जाम्पल आप ले सकते हैं रशिया, या फिर अर्स्टवाइल यूएसएसआर भी कह सकते हैं आप, चाइना आप ले सकते हैं, Cuba is the example of socialist economy. यहाँ पर सरकार सब कुछ कंट्रोल करके रखती है, प्राइवेट जो होते हैं वो बहुत कम होते हैं। The desire of the individual consumer are not given much importance. ठीक है, यहाँ पर जो इंडिविजुअल कंज्यूमर की जो वो है, मतलब डिमांड क्या कर रहा है उस पर वो इंपॉर्टेंस, इंपॉर्टेंस नहीं देते उसको। डिपेंड ये करता है कि लोगों को एज अ होल क्या नीड है। ये होती है सोशलिस्ट इकोनॉमी, उसी के अकॉर्डिंग वहाँ पर प्रोडक्शन होता है। So the government decides how goods are to be produced and how this would be distributed. याद आया स्टार्टिंग के तीन क्वेश्चन? यहाँ पर गवर्नमेंट ही डिसाइड करती है कि गुड्स कैसे प्रोड्यूस होने हैं और उनको डिस्ट्रीब्यूट कैसे करना है। ये हुई हमारी दूसरी टाइप की इकोनॉमी जिसको हम लोग कहते हैं सोशलिस्ट इकोनॉमी। अब तक हमने दो देखी हैं, कैपिटलिस्ट एंड सोशलिस्ट। इंडिया जब आज़ाद हुआ तो उसने ना तो कैपिटलिस्ट को चुना ना उसने सोशलिस्ट को चुना। सोशलिस्ट मतलब पूरी तरह से गवर्नमेंट और कैपिटलिस्ट मतलब पूरी तरह से प्राइवेट या ऑलमोस्ट प्राइवेट, राइट। तो इंडिया ने क्या किया, जब इंडिया आज़ाद हुआ तो उसने बेसिकली क्या करा, उसने नए तरह की इकोनॉमी को चुना, ठीक है। वो कौन सी अभी मैं आपको बताऊंगा। सो, अगर हम सोशलिस्ट की बात करें तो इसका प्रिंसिपल क्या कहता है, the distribution under the socialism is suppose to be based on the what people need. यहाँ फोकस करना, ये बेस्ड किस पर करता है कि लोगों की नीड क्या है, लोगों की नीड पर डिपेंड होता है यहाँ पर, not what they afford और they can purchase. This is the key point, this is the key point of socialism. Socialism economy में लोगों को नीड क्या है उस पर फोकस किया जाता है, बजाय वो क्या परचेस कर सकते हैं। So in the socialist nation provides free health, वो फ्री में हेल्थ प्रोवाइड करते हैं सिटीजन को। और यहाँ पर स्ट्रिक्टली सोशलिस्ट सोसाइटी में there is no private property, सब कुछ जो कंट्रोल करेगी वो गवर्नमेंट करेगी, प्राइवेट कुछ भी नहीं होगा। टिपिकल सोशलिस्ट सोसाइटी की बात कर रहा हूँ। ऑल दो रसिया जो है वो पूरी तरह से टिपिकल सोशलिस्ट नहीं है, चाइना और क्यूबा आप एग्जाम्पल ले सकते हैं इसका। समझ में आया? हमने दो चीज़ें देख ली हैं, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी क्या होती है या कैपिटलिस्ट Economic System क्या होता है, और दूसरा हमने देखा है सोशलिस्ट Economic System. अब आता है दोस्तों Mixed Economic System. मोस्टली जो कंट्रीज है दुनिया में वो ज़्यादातर इसी सिस्टम को फॉलो करती हैं और हमारा इंडिया भी इसी सिस्टम को फॉलो करता है। इस सिस्टम में क्या होता है, इस सिस्टम में दोनों दोनों चीज़ें साथ में काम करती हैं। कुछ पोर्शन गवर्नमेंट के पास होगा, कुछ चीज़ों में गवर्नमेंट डिसाइड करेगी और कुछ चीज़ों में प्राइवेट कंपनी डिसाइड करेंगी। तो क्या होता है सिस्टम देखते हैं। The government and the market together answer the three question. जो स्टार्टिंग में मैंने आपको तीन क्वेश्चन के पूछे थे, उन तीनों को आंसर कौन कौन मिलकर देता है, the government and the market. Market से मतलब यहाँ पर है प्राइवेट प्लेयर। ये दोनों डिसाइड करते हैं, ना सिर्फ मार्केट डिसाइड करती है लाइक capitalism, ना सिर्फ गवर्नमेंट डिसाइड करती है लाइक सोशलिज्म, दोनों मिलके डिसाइड करते हैं। Hence come the name mixed economy and India is having the mixed economy. तो ये डिसाइड करते हैं क्या प्रोड्यूस करना है, कैसे प्रोड्यूस करना है, कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है, सब चीज़ें डिसाइड करते हैं दोनों को मिलकर। So in the mixed economy the market will provide whatever goods and services it can produce, मतलब कि मार्केट वो चीज़ें प्रोवाइड करेगी जो वो प्रोड्यूस कर सकती है, और बाकी की जो एसेंशियल चीज़ें होती है जैसे कि health care, free health care, वो गवर्नमेंट करेगी। दोनों का मिक्सचर आप कह सकते हैं सोशलिज्म और capitalism का। तो इंडिया जो है उसका जो सिस्टम वो है वो है मिक्स्ड इकोनॉमी। जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो हमारे जो देश के पहले प्रधानमंत्री डॉक्टर जो जवाहरलाल नेहरू थे, उन्होंने डिसाइड किया क्या कि इंडिया की जो इकोनॉमी होगी वो एक मिक्स्ड इकोनॉमी होगी।
राइट। तो दोस्तों ये था video about the economic systems in India. Video आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है दोस्तों, और अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए, और आपके जो भी दोस्त हैं जो किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। So that's all about this video. Thank you so much, take care, bye bye.